हेलो बच्चों, मैं आलोक शर्मा आपको English के कुछ वर्ड्स के बारे में बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट बताने जा रहा हूं, जो आपको शायद ही मतलब बोलते हो लेकिन आपको पता नहीं है कौन सा वर्ड हमें कहाँ यूज करना चाहिए, किस तरीके से उन वर्ड्स का प्रॉपर यूज होता है। आइए हम लोग कुछ वर्ड्स को देखते हैं। जैसे पहला वर्ड आप लोगों को लिखा है बच्चों रूफ, और उसी के नीचे एक वर्ड देख रहे हो आप लिखा हुआ है उसमें सीलिंग। तो रूफ और सीलिंग में भी ये वर्ड पता भी हो सकता है आप लोगों को। तो रूफ क्या होता है, छत के ऊपर वाला जो हिस्सा होता है, इसे हम लोग बच्चे बोलते हैं रूफ। लेकिन अगर हम लोग बात करते हैं बच्चों सीलिंग की, तो ये छत के अंदर वाला ये जो पार्ट होता है ना, इसे हम लोग बोलते हैं सीलिंग। तो तभी तो हम लोग बोला जाता है कि सीलिंग फैन लगा दीजिए, कोई रूफ फैन कोई नहीं बोलता है। तो रूफ मतलब upper part and the ceiling is called inner part जो होता है। सेकंड अगर मैं स्लाइड पे चलता हूं बच्चों, तो आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग वर्ड पता चलेगा, होम और हाउस में क्या फर्क होता है। क्योंकि नॉर्मली आपने देखा होगा होम बोलता है अपने घर को बोलते हैं, हाउस दूसरे घर को बोलते हैं। नहीं, होम जो होता है जिसमें केवल एक फैमिली रहती है वो होता है होम, और सिंगल फैमिली वाले जो वर्ड होते हैं उन्हें बोला जाता है न्यूक्लियर फैमिली। और जो हाउस वर्ड होता है उसका मतलब ये होता है बच्चों कि जहां पर एक से ज्यादा फैमिली रहती है, मतलब ज्वाइंट फैमिली जो रहती है, उसके लिए हम लोग जो वर्ड यूज करेंगे वहां हम बोलेंगे हाउस में जा रहा हूं, I am going to my house, इसका मतलब ये joint family. I am going to home, it means you are living in a nuclear family. Third slide में बच्चों हम लोग चलते हैं तो आपको पता चलेगा कि बाय और परचेस वर्ड काफी लोग बोलते हैं मैंने ये परचेस करा है, कोई बोलता है मैंने इसको बाय करा है। तो कैसे इस वर्ड को हम लोग यूज करें जिससे कि आप लोग भी एक बहुत अच्छी वोकैब सुनने वाले को भी अच्छा लगे और बोलने वाले को भी अच्छा लगे। तो बाय हम तब यूज करते हैं जब हम कोई सस्ती सी चीजों को खरीदते हैं, लेकिन परचेस वर्ड हम लोग तब यूज करते हैं जब हम लोग कोई कॉस्टली चीजों को खरीदते हैं। तो बच्चों आप ऐसे ही अगर और वर्ड्स के बारे में बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट जानना चाहते हो जिससे आपकी पर्सनैलिटी अलग से दिखे, तो आप जुड़िए EXAMPASS पर। मैं आलोक शर्मा आपको ऐसी बहुत सारी इंटरेस्टिंग वीडियो प्रोवाइड कराऊंगा। Thank you बच्चों।